परमपरा में धर्म बसता है और परमपराएं ही धर्म को संभालने का कारे करती हैं ये सत्य है पर क्या केवल परमपरा ही धर्म है विचार कीजिए सत्य तो ये है कि जिस प्रकार पाशान में शिल्प होता है उसी प्रकार परमपरा में धर्म होता है इस पत्थर में शिल्प है ये पत्थर शिल्प नहीं शिल्प को जागर करने के लिए उसे तोड़ना पड़ता है अनावश्यक भागों को दूर करना पड़ता है ठीक उसी प प्रकार परमपराओं में धर्म थूंदना पड़ता है। जिस प्रकार इंद्र पूजा की परमपरा को तोड़कर गोवर्धन पूजा का धर्म ना धूंडा जाता, तो यादवों को उनकी मुक्ति का मार्क नहीं मिल पाता। अर्थात परमपरा को पूर्टा छोड़ देने वाला धर्म से वंचित रह जाता है। और परमपरा का अंध अनुकरन करने वाला भी धर्म को प्राप्त नहीं कर पाता। कहते हैं हन्स के पास नीर्खशीर विवेक होता है। दूद में मिले पानी को छोड़ कर केवल दूद ही ग्रहन करता है। तो क्या सच्चा धर्म प्राप्त करने के लिए रुदे में ज्यान से जन्मा विवेग आवश्यक है? और ऐसे विवेग के बिना जिसे धर्म मान भी लिया जाए, जो वास्तव में धर्म ना भी हो, ऐसा भी तो हो सकता है.